बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है कि sanp awar mor ko janat sy q nikala gya। Video की जानिब बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल की वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत शुक्रिया। Sanp awar mor पहले जन्नत में ही रहा करते थे। इस वाक़ये को पूरी तरह से समझने के लिए इस वाक़ये को पूरा सुनना ज़रूरी है। जब शैतान मरदूद लानती हो गया तो इसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में सजदा करने से इनकार कर दिया और अल्लाह ताला ने शैतान को जन्नत से बेदखल कर दिया। जन्नत में खाने पीने और घूमने फिरने को बहुत कुछ था, मगर तन्हा अकेले होने की वजह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उदास रहने लगे। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से बीबी हवा को पैदा किया और इस तरह वो दोनों एक दूसरे का साथ पाकर जन्नत में खुशी खुशी रहने लगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम दोनों जन्नत में जो चाहो खाओ, जो चाहो पियो और घूमो फिरो, लेकिन खबरदार इस दरख्त के पास मत जाना और इसका फल मत खाना, वरना तुम गुलामों में से हो जाओगे। जन्नत में sanp awar mor भी रहते थे। वो दोनों जन्नत से बाहर आया जाया करते थे। उस वक्त पर सांप के पैर भी थे और सांप के मुंह से अंबर की बहुत अच्छी खुशबू भी आती थी। और मोर जितना अभी खूबसूरत है वो इससे भी कहीं ज़्यादा उस वक्त पर खूबसूरत था जब वो जन्नत में था। और मोर के पाँव भी इस वक्त बहुत ही खूबसूरत थे। एक दिन जब वो दोनों जन्नत से बाहर आए तो इनकी मुलाकात शैतान से हुई। शैतान ने इन दोनों से कहा कि मुझे भी अपने साथ जन्नत में ले चलो। इन दोनों ने कहा कि हमें अल्लाह ताला का खौफ है और हम तुम्हें जन्नत में नहीं ले जा सकते। इस पर शैतान ने इन्हें अपनी दोस्ती का वास्ता दिया कि हम जन्नत में साथ रहे हैं, मुझे जन्नत में ले चलो। इस पर सांप ने शैतान को मशवरा दिया कि तुम सांप बन जाओ और मोर तुझे निगल लेगा और तुम्हें जन्नत में लेकर उगल देगा। इस तरह से कोई तुम्हें देख नहीं सकेगा। शैतान फ़ौरन ही सांप बन गया और मोर ने इसे निगल लिया और जन्नत में ले जाकर उगल दिया। इस तरह से शैतान मरदूद जन्नत में दाखिल होने में कामयाब हो गया।
शैतान ने जन्नत में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा से मुलाकात की और उन्हें कहा कि मैं तुम्हारा खैर हुआ हूँ और तुमने जन्नत में अभी तक इस फल को क्यों नहीं खाया? इस पर उन दोनों ने बोला कि अल्लाह ताला ने हमें इस दरख्त से दूर रहने को कहा है और इसका फल खाने से सख्ती से मना किया है, इसलिए हमने अभी तक वो फल नहीं खाया और हम ना ही वो फल खाएंगे। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सो गए तो शैतान फिर बीबी हव्वा के पास आया और इन्हें बहकाने लगा और कहा कि अल्लाह ताला ने तुम्हें वो फल इसलिए खाने से मना किया है कि कहीं वो फल खाने के बाद तुम फरिश्ता ना बन जाओ और हमेशा के लिए जन्नत में ना रहने लगो। बीबी हव्वा ने शैतान के बहकावे में आकर इस दरख्त का फल खा लिया और जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सोकर उठ गए तो उन्हें भी बहुत इसरार किया और मजबूर किया और इस तरह से वो फल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी खिला दिया। जैसे ही इन दोनों ने इस दरख्त का फल खाया, इनका जन्नत का लिबास उतर गया। तभी अल्लाह ताला ने इन दोनों से कहा, मैंने तुम्हें इस दरख्त के पास जाने से और इसका फल खाने से मना किया था, तुम दोनों ने अपनी जान पर बहुत बड़ा जुल्म किया है। तभी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा को अपनी गलती का एहसास हो गया और उन्होंने अल्लाह ताला की बारगाह में अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगी। अल्लाह ताला ने इन्हें माफ़ फरमाया और अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा को जन्नत से निकालकर ज़मीन पर भेजा और इनसे कहा कि ज़मीन पर एक ख़ास वक्त तक तुम्हारा ठिकाना है और तुम ज़मीन पर ही रहोगे। अल्लाह ताला ने शैतान को जन्नत में लेकर आने पर मोर की खूबसूरती छीन ली। जिस पैर से उसने शैतान को जन्नत में दाखिल करवाया, अल्लाह ताला ने मोर के इन पैरों को ही बदसूरत बना दिया। चूँकि सांप ने मोर को मशवरा दिया था कि शैतान को जन्नत में किस तरह से दाखिल किया जाए, तो अल्लाह ताला ने सांप के मुंह के अंबर की खुशबू को भी छीन कर सांप के मुंह में जहर भर दिया और सांप के पैर छीन कर मोर और सांप को जन्नत जैसी जगह से हमेशा के लिए बेदखल कर दिया। इसीलिए दोस्तों, आज भी जब मोर अपने पैरों को देखकर बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है, मगर जब वो अपने परों को देखता है तो वो खुश हो जाता है और अपने पैरों को देखते ही उसे रोना आ जाता है। ना ही sanp awar mor शैतान को जन्नत में ले जाते और ना ही अल्लाह ताला sanp awar mor को जन्नत से बेदखल करता और ना ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा वो फल खाते जिसके बारे में अल्लाह ताला ने इन्हें मना किया था।
जी तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में इस वीडियो को लाइक कीजिए और सदका जारिया के तौर पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। अल्लाह निगहबान।